हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SOAM CLASSES में। दोस्तों, UP B.ED entrance exam देने वाले अभ्यर्थियों के लिए न्यूज़ है कि 8 अप्रैल से उनके एडमिट कार्ड रिलीज कर दिए जाएंगे और 15 अप्रैल को उनका एग्ज़ाम है। 15 अप्रैल को उनका एग्ज़ाम है, 8 अप्रैल को उनका एडमिट कार्ड रिलीज कर दिए जाएंगे। केवल आप 15 दिन समझ सकते हैं कि आपके एग्ज़ाम के बचे हैं। अब आप इन 15 दिन में कैसे तैयारी करें, क्या पढ़ें कि आपको गवर्नमेंट सीट मिल जाए। तो सबसे पहले देखिएगा दोस्तों, 15 दिन में अगर आप अभी तक भी नहीं पढ़े हैं, अगर सोचेगा ज़्यादातर अभ्यर्थी जिन्होंने अभी तक भी तैयारी नहीं शुरू की है, मैं उम्मीद करता हूं कि ज़्यादातर अपने आप पढ़े होंगे, सिलेबस को कंप्लीट कर लिए होंगे ताकि वो सरकारी सीट ले लें। मगर जो अभी तक भी नहीं पढ़े हैं तो उन्हें कैसे शुरुआत करनी चाहिए, क्या चीज़ पहले पढ़ना चाहिए ताकि वो अच्छी रैंक हासिल कर सकें, अच्छा स्कोर ला सकें और एक गवर्नमेंट सीट ले सकें। क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं एक प्राइवेट सीट और एक गवर्नमेंट सीट में कितना बड़ा फ़र्क होता है, उसकी फ़ीस को लेकर, उसकी अटेंडेंस को लेकर और उसकी रेगुलरिटी को लेकर। काफ़ी अभ्यर्थी जानते हैं कि प्राइवेट और सरकारी सीट में कितना फ़र्क होता है। तो क्या पढ़ें कि आपको 100% सीट मिल जाए, क्योंकि 8 अप्रैल को एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएंगे और 15 तारीख को एग्ज़ाम है। तो दोस्तों जैसा आप जानते हैं कुल मिलाकर तो देखिएगा दोस्तों ये क्या है, बीएड प्रवेश परीक्षा 2019 15 अप्रैल को प्रदेश के 1216 परीक्षा केंद्रों पर लगभग 6 लाख अभ्यर्थी बीएड की संयुक्त प्रवेश परीक्षा देंगे। और दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं, बीएड प्रवेश परीक्षा में बहुत कम एब्सेंट देखने को मिलती है, ज़्यादा बड़ी संख्या में लोग एग्ज़ाम देते हैं। इसका रीज़न ये है कि एक तो बड़ी संख्या में इसकी फ़ीस है, ज़्यादा रुपये में इसकी फ़ीस है, तो अभ्यर्थी नहीं चाहते कि उनकी फ़ीस ख़राब हो। दूसरा कारण ये है कि जो अब बीएड करना चाहते हैं, अब बीएड अनिवार्य कर दी गई है। अगर आप चाहे आप किसी गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ाएं या प्राइवेट कॉलेज में पढ़ाएं, आपके पास बीएड होना चाहिए, तभी मान्य आप होंगे, जैसा मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा नोटिस जारी किया गया है। उसमें कहा गया है कि अगर आपके पास बीएड है तो आप ही कॉलेज में पढ़ा सकते हैं, 12वीं तक आप पढ़ा सकते हैं। 8 जनवरी से डाउनलोड होंगे। परीक्षा केंद्र के 200 मीटर तक रहेगी निषेधाज्ञा, यानी आप 200 मीटर के अंदर किसी भी अवैध व्यक्ति का आना जाना साफ मनाही है। जिलाधिकारी एसएसपी पत्र जारी कर बीएड प्रवेश परीक्षा कराएंगे। 14 दिन का वक्त बचा समझ सकते हैं आपको अब तैयारी कैसे करनी है, क्या पढ़ना है। तो दोस्तों समझिएगा सबसे पहली मेरी बात, जैसा आप जानते हैं इसमें रीजनिंग, आपका जीके, हिंदी और आपका सब्जेक्ट। तो आपका अगर सब्जेक्ट काफ़ी मजबूत है तो पहले उसे आप सोचिएगा, वरना पहले आप 3 सब्जेक्टों को कंप्लीट करने की कोशिश कीजिएगा। अगर मैं आपको रीजनिंग की बात बता दूं, रीजनिंग 50 क्वेश्चन के आते हैं, इनमें से 50 क्वेश्चन में से 40 क्वेश्चन बहुत इजी टाइप के होते हैं। अगर आपने दस दिन भी रीजनिंग पढ़ ली, दस दिन भी रीजनिंग पढ़ ली, दो से तीन घंटे डेली, ज़्यादा नहीं, दो से तीन घंटे डेली, दस दिन भी आपने रीजनिंग कर ली, तो मैं आपको शर्त से कह सकता हूँ कि आप रीजनिंग में चालीस प्लस स्कोर कर देंगे। चालीस प्लस स्कोर आप केवल दस दिन में कर देंगे। इस तरीके की रीजनिंग बीएड में पूछी जाती है। आप केवल दो से तीन घंटे रीजनिंग पढ़ें दिन में, आप दस दिन में लगभग चालीस प्लस स्कोर कर देंगे। चालीस यानी अस्सी प्लस स्कोर, अस्सी प्लस स्कोर आप केवल रीजनिंग कर देंगे। रीजनिंग में आता क्या है आपका, कोडिंग डिकोडिंग सिंपल ही आता है, आपकी अल्फ़ाबेट ऑर्डर आता है, यानी डिक्शनरी में इस वर्ड को आप किस ऑर्डर में लगाएंगे, सिंपल तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ओड इवन ओड नंबर आते हैं, बिल्कुल सिंपल, मैं समझ तक बिल्कुल इजी क्वेश्चन, ज़्यादा हार्ड नहीं पूछे जाते, बहुत ही मीडियम टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आप आसानी से कर लेंगे तो आप कर लेंगे। दूसरी बात, तीन घंटे का एग्ज़ाम होता है, काफ़ी टाइम आपको एग्ज़ाम करने के लिए मिलता है, तीन घंटे का एग्ज़ाम मिलता है, दो पार्ट में एग्जाम होता है, जीके और हिंदी एक पार्ट में पूछी जाती है, रीजनिंग और जी रीजनिंग और आपका सब्जेक्ट एक पार्ट में पूछा जाता है। दोनों के लिए तीन तीन घंटे का समय मिलता है, एक ही दिन में दोनों एग्जाम होंगे। तो अगर आप दो से तीन घंटे रीजनिंग पढ़ते हैं दस दिन भी, तो आप चालीस प्लस क्वेश्चन आसानी से अटैम्प्ट कर पाते हैं। दूसरी बात कर लूँ मैं हिंदी की, हिंदी में क्या आता है, तो हिंदी को आप कह सकते हैं थोड़ा मॉडरेट टाइप की आती है, मगर हार्ड हिंदी भी नहीं आती। मॉडरेट टाइप की आती है मगर हार्ड हिंदी भी नहीं आती। अभी भी आपके पास काफ़ी टाइम है, चौदह से पंद्रह दिन आपके पास बचे हैं, काफ़ी टाइम है आपके पास आसानी से हिंदी में स्कोर करने का। आपको करना क्या है, आपको करना क्या है, आपको कम से कम पांच शब्द जो आते हैं वो सही और गलत आते हैं, यानी हम कहते हैं वर्तनी, शुद्ध वर्तनी के चार से पांच क्वेश्चन इसमें एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप वर्तनी पर काफ़ी ध्यान दें, समास पर काफ़ी ध्यान दें, वाक्य शुद्ध करने पर काफ़ी ध्यान दें, योग रूढ़, समास रूढ़, इन सभी शब्दों पर काफ़ी विशेष रूप से ध्यान दें। अगर मैं बात करूं, आप दो से तीन घंटे दिन में दो से तीन घंटे हिंदी पढ़ते हैं, दो से तीन घंटे हिंदी पढ़ते हैं, तो आप समझ लीजिएगा आसानी से दो से तीन भी नहीं, आप केवल दो घंटे भी हिंदी अगर दिन में पढ़ रहे हैं, जितना टाइम आपके पास बचा है दस से पंद्रह दिन, तो आप हिंदी में पैंतीस प्लस स्कोर कर देंगे, मैं गारंटी से शर्त से कह सकता हूं। मगर दोस्तों आपको पढ़ना पड़ेगा, अभी टाइम बचा है। ये इस चीज़ को लेकर हार मत मान लीजिएगा कि आपके पास टाइम नहीं है, टाइम ख़त्म हो गया है, अब मैं नहीं पढ़ सकता था, अब मैं ऐसा रहा वैसा रहा। अभी भी पंद्रह दिन आपके पास है और पंद्रह दिन आप डेली दो घंटे हिंदी को देते हैं तो तीस घंटे बैठते हैं और तीस घंटे में आप एक घंटे में एक चैप्टर बड़े आसानी से ख़त्म कर सकते हैं। और तीस चैप्टर अगर आपने ख़त्म कर दिए तो आप समझ सकते हैं पैंतीस प्लस क्वेश्चन आपको कोई नहीं रोक पाएगा। पैंतीस प्लस क्वेश्चन, और पैंतीस प्लस क्वेश्चन का मतलब होता है सत्तर स्कोर आपका, सेवेंटी स्कोर। इस तरह आपका समझते क्या है, आपने अस्सी इस प्लस स्कोर आपका रीजनिंग में और सत्तर प्लस स्कोर आपका हिंदी में, तो डेढ़ सौ स्कोर आपका हो गया। अभी केवल दो चीज़ों में बचा क्या है, आपका सब्जेक्ट बच जाता है और आपका जीके बच जाता है। अब जीके की बात कर लूँ मैं, जीके तो जीके बहुत ही हल्की आती है, बहुत हल्की जीके पूछी जाती है दोस्तों। बड़ी ध्यान से दे मेरी बात को, अगर आपने नहीं भी पढ़ी जीके, अब मैं आपको सीधा बता दूं, अगर आपने जीके नहीं पढ़ी, एक दो टाइम अखबार यूज किया है या कभी-कभी क्लास में यूज किया है, आपकी जितनी बेसिस है, आप जितना जीके अभी जानते हैं तो आप आसानी से 25 क्वेश्चन कर लेंगे। ये तब है जब आप अभी से कुछ भी नहीं पढ़ें। अगर आप अभी तक आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है और आगे भी कुछ नहीं पढ़े तो आप तब जीके में 25 प्लस क्वेश्चन आसानी से अटैम्प्ट कर देंगे, आपको कोई नहीं रोक पाएगा। मगर दोस्तों मैं कह रहा हूँ आपके पास 15 दिन है, आप तैयारी में लग जाइएगा। आप एक घंटा जीके को डेली दें, एक से दो घंटा जीके को दो डेली दें, और अगर आप एक से दो घंटा जीके को डेली देते हैं तो आप आसानी से 38 प्लस स्कोर, 35 प्लस स्कोर क्वेश्चन आसानी से जीके में अटेम्प्ट करेंगे। जीके को पढ़ने की स्ट्रेटजी मैं आपको बता दूं तो जीके में आपको काफ़ी टॉप नहीं पढ़ना है, आप केवल 1500 से 2000 क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा जीके के, होल जीके के, जिसमें आपकी हिस्ट्री भी होनी चाहिए, ज्योग्राफी भी होना चाहिए, आपका सब कुछ होना चाहिए। आप 1500 से 2000 क्वेश्चन की कोई ऐसी बुक ले आइएगा जिसमें 15 से 2000 क्वेश्चन में सारी चीज़ें कवर की हुई हों। कोई ऐसी बुक हो जिसमें सारी चीज़ें कवर की हों, यानी घाघर में सागर में गागर में भरने वाला काम जिस किताब में किया गया हो, आप उस किताब को ले आइए। और ये पंद्रह दिन जो बचे हैं उसमें इस किताब को पढ़िएगा जिसमें पंद्रह सौ से दो हज़ार क्वेश्चन दिए गए हों जीके के। मैं गारंटी से कह सकता हूँ आप पैंतीस प्लस स्कोर करेंगे जीके में। कितना करेंगे? पैंतीस प्लस स्कोर कर जाएंगे जीके में। तो आप बन, बचता क्या है दोस्तों आपके पास जीके में? आप इतना क्वेश्चन कर जाएंगे, आपके पास बचता क्या है? आपने रीजनिंग में अस्सी प्लस स्कोर किया, सेवेंटी प्लस आपका हिंदी में और कम से कम सेवेंटी प्लस आपका जीके में, तो आपका क्वेश्चन बन जाता है आस चौदह सात चौदह, चौदह आठ बाईस, चौदह आठ बाईस, यानी दो सौ बीस नंबर आपके तैयार हो गए हैं। केवल मोटे मोटे मैं बात बता रहा हूँ, किसमें? हिंदी, रीजनिंग और जीके में। और ये तब है जब मैं बिल्कुल आपको स्ट्रेटजी से साथ बता रहा हूँ, बिल्कुल नॉर्मल तरीके से बता रहा हूँ। पेपर को आप ज़्यादा मत समझे कि बहुत बड़ा एग्जाम है, बिल्कुल बड़ा एग्जाम नहीं है। आप केवल तैयारी करें अपना तरीका से। मैं बता रहा हूँ केवल हिंदी मॉडरेट टाइप की इसमें पूछी जाती है, आपका रीजनिंग और जीके काफ़ी इजी आता है, आप आसानी से। अब मैं एवरेज स्कोर की बात करूँ, अगर आप आज से पढ़ना स्टार्ट करते हैं और पंद्रह तारीख तक पढ़ते हैं, तीन चार से तीन चार से पाँच घंटे, चार से पाँच घंटे तो आप रीजनिंग, हिंदी और जीके में लगभग 200 से प्लस स्कोर बनाएंगे, 200 से 220 प्लस तक स्कोर बना लेंगे आसानी से। ये तब है, मैं उस बच्चे की बात कर रहा हूँ जो पढ़ने में वीक नहीं है, थोड़ा बढ़कर है, यानी मीडियम टाइप का है। एवरेज स्टूडेंट की मैं बात बता रहा हूँ, जो बहुत अच्छे पढ़े हुए हैं, जो पढ़े हैं और जो आगे भी पढ़ते रहेंगे वो ज़्यादा स्कोर कर जाएंगे और 250 प्लस स्कोर कर जाएंगे, 250 प्लस स्कोर कर जाएगा। 200, two four, two twenty plus score मैं उस अभ्यर्थी के लिए बता रहा हूँ जो आज से तैयारी करेगा 15 दिन के लिए।
अब आपका बच जाता है सब्जेक्ट। तो दोस्तों सब्जेक्ट के बारे में आपको ये बता दूं मैं, सब्जेक्ट में कोई भी अभ्यर्थी ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाता। केवल टेन परसेंट अभ्यर्थी जितने भी एग्जाम देते हैं उनका केवल टेन परसेंट अभ्यर्थी ऐसे होते हैं जो थर्टी प्लस क्वेश्चन अटैम्प्ट कर पाते हैं अपने सब्जेक्ट में। अपने सब्जेक्ट में जो तीस प्लस स्कोर कर पाते हैं, तीस प्लस क्वेश्चन अटैम्प्ट कर पाते हैं, वो केवल दस परसेंट अभ्यर्थी होते हैं। लगभग सिक्सटी परसेंट अभ्यर्थी ऐसे होते हैं जो अपने सब्जेक्ट में पंद्रह से बीस क्वेश्चन ही अटैम्प्ट करते हैं और लगभग बचते आपके तीस परसेंट अभ्यर्थी ऐसे होते हैं जो केवल पच्चीस प्लस क्वेश्चन अटैम्प्ट करते हैं। तो आप अगर एवरेज स्कोर भी हैं, अगर आपको अपना सब्जेक्ट भी आता है तो आप पंद्रह से बीस क्वेश्चन आसानी से अपने सब्जेक्ट में अटैम्प्ट करेंगे तो आपका स्कोर कितना बन जाएगा, लगभग तीस से चालीस। तीस से चालीस। तो दोस्तों एक स्ट्रेटजी आपको मिली कि क्या आपको चार पाँच से छः घंटे टोटल पढ़ना है, जिसमें आपका सब्जेक्ट भी कवर होगा, आपका जीके, हिंदी, रीजनिंग पूरा, आपको छोड़ना कुछ नहीं है। आपको केवल एक सब्जेक्ट पकड़कर नहीं बैठना है। अगर आप केवल एक सब्जेक्ट पकड़कर बैठेंगे तो आप मार खा जाएंगे। आपको एक एक दो दो घंटा हर सब्जेक्ट को देना है और मैं गारंटी से कह सकता हूँ अगर आप इस तरीके से तैयारी करेंगे तो आपको गवर्नमेंट सीट लेने से कोई नहीं रोक सकता। आपका स्कोर कितना बन जाता है, अब आपका स्कोर बन जाता है two thirty to two fifty, two thirty तो टू फिफ्टी। और ये ऐसा स्कोर है कि आप चाहें तो किसी भी कॉलेज में, गवर्नमेंट कॉलेज जो आपके नज़दीक में पड़ता होगा, आपको हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट सीट मिलेगी। अगर आपके टू थर्टी प्लस स्कोर बन रहा है तो मैं आपकी आपकी रैंक बता दूं तो आपकी रैंक लगभग बन जाती है तीन हज़ार, तीन हज़ार रैंक आएगी टू थर्टी पर, और टू फिफ्टी पर आपकी रैंक आ जाएगी लगभग एक हज़ार, एक हज़ार से भी कम रैंक आ जाएगी आपकी टू फिफ्टी पर। और ये रैंक आपको हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट सीट दिला देगी, मैं ये चीज़ लिख कर दे सकता हूँ। तो आप दोस्तों समझ गए होंगे कि आपको क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कुछ नहीं छोड़ना। हंड्रेड परसेंट आपको एंट्रेंस एग्जाम में सीट मिलेगी गवर्नमेंट। आठ तारीख से एडमिट कार्ड अपलोड हो रहे हैं, आपके पास पंद्रह दिन है, मगर ये पंद्रह दिन आपको बहुत अच्छी तरीके से पढ़ना है। आपको दिखाना है कि हाँ मुझे अब इस दिनों में तैयारी करनी है। अगर आप अभी तक नहीं पढ़े तो दिमाग में बिल्कुल निकाल दें कि मैं गवर्नमेंट सीट नहीं उठाऊंगा। और आप पंद्रह दिन भी अच्छी तरीके से पढ़ते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप गवर्नमेंट सीट उठा देंगे। तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इससे नेक्स्ट वीडियो में आपको पूरी जानकारी देंगे बीएड के बारे में। जो आपको डाउट है वो हमें कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।